फ्रेंड्स, सभी को ऐसा लगता है कि कच्चे केले की सब्ज़ी टेस्टी नहीं बनती है, लेकिन अगर आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे ना तो आपको इतनी टेस्टी लगेगी कि आप हमेशा ऐसे ही बनाएँगे। Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ अपर्णा। तो आज हम बनाएँगे कच्चे केले की सब्ज़ी एकदम नए तरीके से और एकदम हेल्दी तरीके से। फ्रेंड्स, केले बहुत ही हेल्दी होते हैं तो इन्हें ज़रूर खाना चाहिए। और आज का जो कॉम्बिनेशन है केला और चने की दाल का, जो काफ़ी टेस्टी लगता है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिए मैंने चार कच्चे केले और केलों को मैंने धुल लिया है पहले, फिर मैंने छीला है। और अगर छिलके अच्छे हैं तो आप इनकी सब्ज़ी भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इन्हें छील लिया है और छीलने के बाद आप चाहें तो धुल सकते हैं, फ़िलहाल मैंने नहीं धुला है। और अभी हम इन्हें रखेंगे साइड में। पहले हम बनाएंगे एक टेस्टी सा मसाला। तो यहाँ पे लेंगे एक ग्राइंडर जार, इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच खड़ा धनिया और सात से आठ ली है मैंने काली मिर्च। और काली मिर्च आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन डालिएगा ज़रूर। और आठ से दस ली हैं लहसुन की कलियाँ और करीब पाँच से छः ली हरी मिर्चें और एक चम्मच लिया है मैंने पीली वाली सरसों। तो अगर पीली वाली सरसों नहीं है तो आप काली वाली सरसों ले सकते हैं। सरसों का टेस्ट इसमें काफ़ी अच्छा लगता है, तो आप इसे स्किप ना करें, ज़रूर डालें। और थोड़ा सा इसमें जीरा भी ऐड कर देंगे और इसी के साथ थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से ग्राइंड हो सकें। और बस हमें यहाँ पे इस तरह से इसका पेस्ट बना लेना है। तो पेस्ट थोड़ा दरदरा ही रहेगा, देखिए इस तरह से। तो अभी हम चलते हैं केलों की तरफ। तो यहाँ पे जो केले हैं ना, इन्हें हमें पहले से काट के नहीं रखना है, वरना ये काले हो जाएंगे। आप देख रहे हैं ना, मैंने पहले से छील के रख दिए तो थोड़े से ये ब्राउन से होने लगे हैं, तो इसीलिए हमें इन्हें तुरंत कट करना है। तो यहाँ पे अब हम इन्हें इस तरह से कट करेंगे लंबाई में। और एक केले के हमें तीन पीस करने हैं इस तरह से। आप चाहें तो आप दो पीस भी कर सकते हैं, ज़्यादा पतले केले हैं तो। अगर थोड़े से मोटे भी हैं, मीडियम साइज़ के हैं, तो आप तीन पीस कर लीजिए इस तरह से। देखिए मैंने सबके तीन पीस कर लिए हैं। और आप चाहें तो आप इनको बीच से भी कट कर सकते हैं, यानी कि छोटे पीस कर सकते हैं। तो मैंने लंबे ही रखे हैं, ये लुक वाइज काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो अभी हम इस पर ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे चिली पाउडर लिया है और करीब तीन से चार पिंच लिया है नमक। तो हमें नमक बहुत ज़्यादा इसमें नहीं अभी ऐड करना है, तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे। और करीब आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। और यहाँ पे जो मसाला बना के रखा था ना अभी, लहसुन वाला, सरसों वाला, वो मसाला एक चम्मच इस पर डाल देंगे। और अच्छे से सारे जो पीसेस हैं ना उन पे इस तरह से हम लगा देंगे। तो हाथों से ही लगाइएगा, आसानी से लग जाता है। स्पून से लगाएंगे ना तो सारे पीसेस में नहीं लग पाएगा। देख रहे हैं ना, सब में मैंने लगा दिया है। और अब हम इसे छोड़ देते हैं ढक के करीब पाँच मिनट के लिए। तब तक हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई को गैस पे रख दीजिए और इसमें करीब आधा छोटा चम्मच तेल डालना है।
तो बहुत ही कम हमें यहाँ पे तेल डालना है, ज़्यादा नहीं डालिएगा। तो अब इसमें ऐड करेंगे करीब तीन चम्मच चना दाल। तो इस दाल को मैंने ना ही धुला है और ना ही मैंने इसे भिगोया है। मैंने इसे थोड़ा सा कॉटन कपड़े से पोंछ लिया है ताकि इसमें जो भी डस्ट वगैरह है वो साफ़ हो जाए। तो बस यहाँ पे हमें भिगोना नहीं दाल को, इतना आप ध्यान रखें। और इसे हमें लो टू मीडियम और लो हीट पे थोड़ा सा इसे रोस्ट कर लेना है। तो इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। जब ये रोस्ट हो जाएगी ना तो थोड़ा सा कलर चेंज होगा, जैसे कच्ची दाल होती है थोड़ी सी येलो कलर की, ये हल्की सी ब्राउनिश लगेगी और खुशबू बहुत ही अच्छी आने लगेगी। तब हम यहाँ पे हीट को ऑफ़ कर देंगे और दाल को प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए अब मैंने लिया है पैन, तो आपको यहाँ पे फैले तले का बर्तन लेना है, यानी कि पैन ले सकते हैं और या फिर तवा है, तवा भी ले सकते हैं, लेकिन तवा आप यहाँ पे आयरन वाला नहीं, नॉन स्टिक तवा लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया है और पैन में मैंने करीब तीन चम्मच तेल डाला है और यहाँ पे मैंने सरसों के तेल का यूज़ किया है। तेल हल्का सा जैसे गर्म हो जाएगा ना, हम इसमें ये केले के पीसेस एक एक करके रख देंगे और इन्हें हमें मीडियम हीट पे इस तरह से अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेना है। तो इन्हें करीब दो मिनट बाद हम पलट देंगे। तो एक साइड जो इनका कलर है थोड़ा सा गोल्डन हो गया है देखिए, और इसी तरह से हम दोनों तरफ इन्हें फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से इसमें बहुत ही अच्छा सौंधापन आता है और ये सब्ज़ी अगर आप एक बार बना लेंगे ना तो जिसे भी खिलाएंगे ना सभी आपकी बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। सच में इतनी टेस्टी लगती है, मुंह में जाते ही घुल जाती है एकदम मक्खन की तरह। तो एक बार आप इस रेसिपी को बनाइएगा ज़रूर। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल को प्रेस कीजिए। तो यहाँ पे सारे केले के जो पीसेस हैं फ्राई हो चुके हैं। और फ्रेंड्स यकीन मानिए जब आप इन्हें फ्राई करके भी इस तरह से खाएंगे ना तो इतने ज़्यादा ये स्वादिष्ट लगते हैं। तो देखिए एकदम क्रिस्पी हो गए हैं और अच्छे से पक भी चुके हैं। तो आप इन्हें इस तरह से भी खा सकते हैं। मेरे तो दो चार ऐसे ही ख़त्म हो गए। तो अभी चलिए हम बनाते हैं इसकी सब्जी। और सब्जी कैसे बनेगी वो भी आप देख लीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा आसान है लेकिन टेस्टी बहुत ही ज़्यादा बनती है। तो यहाँ पे कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हमें डालना है करीब दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। और तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें जीरा डालिए, साथ ही डालिएगा कश्मीरी मिर्च। और मिर्च को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, मिर्च यहाँ पे जलना नहीं चाहिए। फिर हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो प्याज का मैंने पेस्ट बना के ऐड किया है और दो मैंने प्याज लिए थे मीडियम साइज़ के। और इस मसाले को हम भून लेते हैं। और जैसे ही करीब एक मिनट के लिए ये भून जाएगा ना, फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन वाला पेस्ट। अच्छे से इसको मिला दीजिए क्योंकि दोनों चीज़ें ना बहुत अच्छे से पक जानी चाहिए, प्याज और लहसुन। और जो भी इसमें कच्चापन है ना वो निकल जाए, क्योंकि इसमें सरसों भी ऐड किए वो भी कच्ची थी। तो हमें इस मसाले को बहुत अच्छे से पकाना है। साथ में ही इसमें ऐड कर देते हैं हम ड्राई मसाले।
तो यहाँ पे हम इसमें धनिया नहीं ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे करीब आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है और थोड़ा सा हम इसमें चिली पाउडर भी ऐड कर देते हैं। तो आप चाहें तो आप यहाँ पे चिली स्किप कर सकते हैं, क्योंकि दो बार मैंने पहले इसमें मिर्च ऐड की है। तो अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पे मिर्च को अवॉइड करें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टमाटर की प्यूरी। तो यहाँ पे टमाटर को मैंने पेस्ट बना के ऐड किया है, आप चाहें तो बारीक काट के ऐड कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा पानी भी ऐड कर देंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। और बस इसे हम अब ढक के पकाएंगे। हीट को मीडियम रख दीजिए। फ्रेंड्स, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और मेरी पिछली वीडियो का thank you किसे जाता है ये भी मैं आपको अभी आगे बताऊँगी। तो यहाँ पे देखिए, इस मसाले को मैंने करीब दो मिनट के लिए पकाया है और अभी हमें इसे और पकाना है, तो हम इसे ओपन ही पका लेंगे जब तक इसमें ऑयल रिलीज ना हो जाए। तो देख रहे हैं, दो मिनट के लिए मैंने इसे और पका लिया है खुला। तो अब इसमें ऑयल रिलीज हो गया है, मसाला बहुत अच्छे से पक गया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी नई लग रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी, क्योंकि मसाला बहुत अच्छे से पक चुका है, बहुत ही अच्छी इसमें खुशबू भी आ रही है। पानी ऐड करेंगे, पानी ऐड कर कर इसको मिक्स कर देंगे। और अभी ये पानी थोड़ा कम लग रहा है तो एक कप पानी हम इसमें और ऐड करेंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे दो कप पानी इसमें ऐड किया है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करें, साथ में ही ऐड कर देते हैं यहाँ पे कसूरी मेथी और थोड़ा सा हरा धनिया, ताकि दोनों चीज़ों का फ्लेवर हमारी जो ग्रेवी है उसमें बहुत अच्छे से आ सके। तो जैसे जैसे ये ग्रेवी पकेगी वैसे वैसे हरी धनिया और कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छे से हमारी ग्रेवी में एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो बस इसे पका लेते हैं दो मिनट के लिए। और यहाँ पे देख रहे हैं ना, दो मिनट में हमारी जो ग्रेवी है बहुत अच्छे से पक गई है, बहुत अच्छे से इसमें बॉयल भी आ रहा है। तो बस हम इसी स्टेज पे इसमें ऐड करेंगे केले के पीसेस। तो एक एक करके इसमें ऐड करें। और यहाँ पे मैंने सारे ऐड कर दिए हैं। और फ़िलहाल दो चार दो मेरे ऐसे ही फिनिश हो गए थे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सारे मसाले जो इसमें मिक्स किए थे ना, बहुत ही अच्छा उनका टेस्ट था। तो बस अच्छे से इसको मिला दीजिए, थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए गरम मसाला। और गरम मसाले के साथ ही जो मैंने दाल का पाउडर बना के रखा था ना, वो डाल देंगे। तो वो करीब हमें तीन चम्मच यहाँ पे डाल देना है। तो दो चम्मच मैंने डाला है, एक चम्मच हम इसमें और डाल देते हैं।
सारा नहीं डालना है तो अगर आपका ये बच जाए ना तो आप इसको कचौड़ी में या फिर आप जब मिर्च बनाए ना उसमें इसका यूज कर सकते हैं। mirch ka achar या फिर मिर्च की सब्ज़ी बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो अभी देखिए मैंने इसे पका लिया है करीब दो मिनट के लिए, क्योंकि केले तो पहले से ही पके थे, फ्राई करते करते पक जाते हैं। और अब यहाँ पे ये ग्रेवी में भी पक चुके हैं करीब दो मिनट के लिए। और आप देखें ना इनका टेक्सचर, तो किसके मुंह में पानी नहीं आएगा ऐसी सब्जी देख के। तो देख रहे हैं ना बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं केला। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया, और हरा धनिया डाल के हम इसको बंद कर देंगे और इसे हम करीब दो मिनट बाद आपको दिखाते हैं। गैस को ऑफ कर देंगे। तो मेरी पिछली वीडियो का thank you जाता है नीलिमा यादव मुंबई से हैं, तनवीर अहमद आगरा से हैं और पुणे से हैं अविनाश देवकर, सुनीता श्रीवास्तव जी हैं कानपुर से, Robin Tamang from Nepal. Thank you so much all of you. तो प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक कीजिए और मुझे बहुत ही खुशी होती है आप लोगों को मेरी जो रेसिपी हैं अच्छी लगती हैं। तो प्लीज़ ऐसे ही आप मेरे साथ जुड़े रहिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। और यहाँ पे देखिए दो मिनट बाद जो हमारी सब्जी है ना एकदम बहुत ही टेस्टी बन चुकी है। तो इस सब्जी को देखकर किसके मुंह में नहीं पानी आएगा, कौन इस सब्जी को खाना नहीं चाहेगा। बिना भूख के आप चार चार रोटी खा जाएंगे इस सब्जी के साथ। तो जिसे केले की सब्जी नहीं पसंद है ना, तो आप उसे ये वाली सब्जी बना के खिलाइए, आपका तो फ़ैन हो जाएगा। तो आप इसे रोटी पराठे या फिर राइस के साथ भी खा सकते हैं। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं फेसबुक पे तो फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें। Thanks for watching.